तो बच्चो अब ये करते हैं, from the top of the cliff, 92 meter height, the angle of depression of a boy is 20 degree, calculate the nearest meter and the distance of boy from the foot of the cliff. अब बच्चो ये boy मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, sign, जैसे आपने देखा होगा कि ऐसे करकर एक sign given है, ऐसे इधर नहीं इधर जाना है, या फिर एकी danger का sign होता है, कि नहीं यहाँ पर नहीं जाना, इस पर हाथ मतलगा हो, हड़ी बनी भी रहती है, है ना, कंकाल की 92 मीटर की यह height पर एक cliff है, जो इसमे angle of depression of a boy is इतना, अब angle of depression, अब यहाँ से मैं अगर ऐसे करूं, तो इसका एक angle of depression जो यहाँ पर बनेगा, तो यह कितना होगा बच्चो, 20 डिगरी का है, अब angle of depression यहाँ से बना, ठीक है, तो यहाँ से अगर यह 20 है, तो बच्चो, यहा बच्चो, alternate angle, तो यह अगर 20 है, तो यह भी 20 होगा, ठीक है, फिर वो कहा रहा है, calculate the nearest meter distance of a boy from the foot of the cliff, यहाँ से, foot of the cliff से, यहाँ तक की distance बतानी है, इसके है न, तो simple है बच्चो, यह आपका perpendicular है, यह आपका base है, बस अब निकाल लो, तो देखो, पंडित, बद्री, परसाथ, हर, हर भोले, तो यह perpendicular भी है अपके, base भी है अपके, और आपके, angle of depression भी है, तो निकाल लेते हैं, तो देखिए, तो 10 लगाऊंगा, 10 theta equals to हो जाएगा, बच्चो, कितना, perpendicular upon base, ठीक है, अब 10 theta आगया, मेरे पे perpendicular upon base, तो बस अबने इसको solve कर लेता हूँ, तो यह हो जाएगा, हमार पे, यह हो जाएगा, 10 20 degree equals to perpendicular मेरे पे 92, base मेरे पे है नहीं, तो मैं इसको ऐसी लिख देता हूँ, अब देखो, 10 20 degree, अब 10 20 degree बच्चो, ध्यान से देखिए, यह तो हमने पढ़ा ही नहीं कभी, पढ़ा है आपने कभी, तो बस आपको अब क्या करना पढ़ेगा, आपक ब्लॉक टेबल पे चलते हैं, तो देखे बच्चो मैं अब यह 10 की टेबल लेकर आ चुका हूँ, तो देखे 10 20 degree बोला था, 20 degree है यहाँ पे, अब सीधे सीधे मैं फर्स्ट वाला ही लूँगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मिनट ही मेरे दिये में नहीं है, तो देखे 10 20 degree है बेस, ठीक है, बेस को मैं दल ले आता हूँ, इसको मैं नहीं चले आता हूँ, तो बेस हो जाएगा, 92 upon 0.3640, पॉइंट हटा है, 4 0 गोड़ाएगा, 1 2 3 4, 1 0 से 1 0 cancel, और आप इसको आप डिवाइड करोगे, यह हो जाएगा, 9200 0 divided by 364, आप इसको डिवाइड करोगे, तो मिर पे, बेस की वैलियो आ जाने वाले, विच इस, यह आएगा बच्चो, कितना आपका, यह आएगा, 252.74, और यह चलता रहेगा, तो आप एक काम करना है, यह आप लिख लेना, 252.75, मीटर पर है, तो मीटर पर लिख लेना, तो आई हो, बच्चो अब आपको समझ में आ गय आते हैं, तो इस केस पे हमें क्या करना चाहिए, इस केस पे हमें लॉक टेबल यूज करना पड़ेगा, अब देखो, हमें जो हमें पता है, तो हम, जो 30 है, 30 है, 45 है, 60 है, वो तो हम कर सकते हैं, पर इस केस में हम लॉक टेबल का यूज करते हैं, और आपको अभी लॉक अच्छे से देख लीजिए मैंने आपको बताया नहीं नहीं आया तो कोई बात नहीं मैं आई बटन में आपको लिंक दे दूगा आप उस पर भी देख सकते हैं